Okay, good evening everyone. बच्चे आज की वीडियो में हम समझेंगे कि अगर कोई भी मैथ्स का सवाल जब भी REASONING में पूछा जाता है वैसे सवालों को ऑप्शन से कैसे बनाते हैं। मतलब आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे बच्चे ARITHMETIC REASONING के कुछ सवाल, अंक गणित के कुछ सवाल। अंक गणित का मतलब क्या होता है बच्चे? ARITHMETIC REASONING का मतलब होता है कोई भी ऐसा सवाल जो देखने में मैथ्स का लगता है लेकिन वो पूछा जाता है REASONING में। तो देखते हैं ऐसे सवालों को हम बिना एक्स माने हुए कैसे बनाते हैं। जैसे एक सवाल से स्टार्ट करेंगे। देखो जी, ये बोलता है in an examination a student got a student score 4 marks for every correct answer and loses 1 marks for every wrong answer. एक परीक्षा में एक छात्र को प्रत्येक सही उत्तर के लिए 4 अंक प्राप्त करता है और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 1 अंक कम करता है। और ये हम सब जानते हैं बच्चे, आप किसी भी वनडे एग्जामिनेशन में क्या होता है, अगर आप कोई भी सही जवाब दोगे तो 4 अंक मिलेंगे, अगर गलत हुआ तो कितना मिलता है, माइनस वन, एक अंक कम हो जाते हैं। फिर बोलता है if he attempt 75 questions and secure 125 marks. अब बोलता है यदि वह सभी 75 प्रश्नों का प्रयास करता है और, और 125 अंक प्राप्त करता है, तो सवाल पूछा था number of questions he attempt correctly, तो उसके कितने प्रश्न सही थे, आपको बताना है कितने प्रश्नों का उसने सही जवाब दिया। तो देखो जी, आमतौर पे जब भी इस तरह का सवाल होता है तो एक तरीका होता है एक्स मान के बनाते हैं सवालों को, एक तरीका होता है हम एक्स मान के आंसर निकालते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको एक्स मानने में दिक्कत आ सकता है, मतलब उनको ये समझ में नहीं आता गुरुजी किसको एक्स मानेंगे, कैसे क्वेश्चन बनाएंगे, समीकरण कैसे बनाएंगे। तो आज की क्लास में देखते हैं कि जब भी ऐसा कोई भी सवाल है परीक्षा में, तो अगर आपका मैथ्स में हाथ तंग है, तो जिन बच्चों को मैथ्स में क्वेश्चन बनाना आता है वो तो क्वेश्चन से बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर बाई चांस अगर आपको क्वेश्चन बना, बनाना नहीं आता तो ऐसे सवालों को हम एग्जाम में बिना एक क्वेश्चन के ऑप्शन से कैसे बनाएंगे। 4 ऑप्शन दिया हुआ है, 35, 40, 42 और 46। अब वो करना कैसे? तो कोई भी ऐसा सवाल जिसको आप ऑप्शन से बनाओगे, सबसे पहले क्या करना है, आपको सवालों को बहुत ध्यान से पढ़ के समझना है, क्योंकि उसी में एक कंडीशन देगा, एक शर्त देगा, जहां से मैं ऑप्शंस को क्या करूंगा, एलिमिनेट। आप जरा सवाल पढ़ते हैं, बोलते हैं एक परीक्षा में एक छात्र को प्रत्येक सही उत्तर के लिए 4 अंक मिलते हैं, मतलब प्रत्येक सही के लिए कितना मिलता है, प्लस 4, और प्रत्येक गलत के लिए 1 अंक कम हो जाते हैं, तो गलत के लिए कितना मिलता है, माइनस वन। फिर उसने बोला बच्चे, उसने कुल कितने सवालों का जवाब दिया, 75। अब ये शर्त आ गया, कंडीशन, तो टोटल कितने सवालों का जवाब दिया उसने, 75, और उसे कुल मार्क्स कितने मिले, अंक कितने प्राप्त किया उसने, अंक प्राप्त किया 125। तो सवाल क्या पूछा, सवाल पूछा उसने कितने सवालों का सही जवाब दिया, उसने कितने सवालों का सही जवाब दिया। इसका मतलब ये सारे ऑप्शन किसके हैं बच्चे, सही जवाब के। ये चारों ऑप्शन दिया है भाई, ये है उसके सही जवाब के। अब देखो जी, पहला ऑप्शन आते हैं, सही कितना गलत कितना, आओ जाओ। पहला क्या बोलता है, सही कितना किया, 35, 35 ऑप्शन मतलब उसने 35 सवालों का सही जवाब दिया होगा। अब वो कुल क्वेश्चन कितने अटेम्प्ट किए, 75, कुल कितने अटेम्प्ट किए, 75। तो अगर 75 में अगर 35 सही है, इसका मतलब क्या हुआ, 75 माइनस 35 यानी कि 40 क्या होंगे, गलत। बोलो हाँ कि ना।
ठीक है भाई, कुल 75 सवालों का जवाब दिया। इस 75 में उसके क्या बोल रहा है बच्चे, 35 सही हैं, तो गलत कितने होंगे बच्चे, गलत हो जाएंगे 75 माइनस 35 कितना, 40। अब आ जाओ, प्रत्येक सही जवाब के लिए कितना अंक मिलता है बच्चे, 4 अंक मिलते हैं। तो ये कितना आ गया, ये आ गया 20 और 140, ये कितना आ गया 140। लेकिन प्रत्येक गलत जवाब के लिए उसके एक अंक कम कर दिए जाते हैं, मतलब 40 के लिए उसके 40 अंक क्या कर दिए, कम, यानी कि ये आ गया माइनस चालीस। तो टोटल मार्क्स कितना आ गया, इनको जोड़ेंगे टोटल मार्क्स कितना आ गया, 100। मतलब अगर उसने 35 सवालों का सही जवाब दिया होता तो उसके कुल अंक कितने आते, 100। सवाल में कुल अंक कितना दिया हुआ है, 125, मतलब ये आंसर तो नहीं है। अरे बात समझ में आया मैंने क्या किया, मैंने बोला कि अगर उसने 35 सवालों का सही जवाब दिया मतलब 75 माइनस पैंतीस 40 गलत होंगे। हर सही जवाब के लिए उसे मिल रहा है प्लस चार, तो 35 गुना चार 140 मिले होंगे सही जवाब के लिए, और माइनस वन मिलता है हर एक गलत जवाब के लिए, तो 40 अंक काट लिए गए होंगे, मतलब कुल अंक कितना आ गया 100। सवाल में दिया हुआ 125, मतलब ये आंसर तो नहीं है। सेकंड पे आओ 40, इसका मतलब क्या हुआ, सही जवाब कितने होंगे 40, तो गलत कितने होंगे बच्चे, 75 माइनस चालीस कितना 30, पचहत्तर माइनस सॉरी पैंतीस, चालीस कितना पैंतीस। ठीक है, अब आ जाओ, हर सही जवाब के लिए कितना मिलता है उसे, 4 अंक, तो कुल अंक कितने हो गए बच्चे 160, ये मिला उसे सही जवाब के लिए। अब आ जाओ, प्रत्येक गलत जवाब के लिए उसे एक अंक काट लिया जाता है, मतलब ये कितना हो गया माइनस पैंतीस, तो 160 माइनस पैंतीस कितना 125। इसका मतलब अगर उसने 40 सवालों का सही जवाब दिया तो कुल अंक कितने बनेंगे 125। सवाल में भी क्या दिया हुआ है 125, इसका मतलब B is the right answer. अरे क्लियर, ठीक है, कुछ नहीं करना बच्चों, बड़े सवालों को बड़े आराम से हम लॉजिकल वे में सोच के बना सकते हैं। तो इस सवाल का आंसर आ गया बच्चे ऑप्शन नंबर बी 40। ठीक है, चलो एक और सवाल देखते हैं, बहुत ही बढ़िया सवाल देखते हैं बच्चे। देखो बहुत ही शानदार सवाल है और ये आपके एग्जाम में पहले पूछा गया सवाल है बच्चे। अब देखो बहुत सारे बच्चे जो उनका मैथ्स स्ट्रांग भी है तभी क्वेश्चन बनाने में आपको दिक्कत आएगी। दो सवाल क्या बोलता है, ये बोलता है a number of friends decided to go on a picnic and plan to spend rupees 96 on eatables. ये बोलता है कई दोस्तों ने पिकनिक पर जाने का फैसला किया और खा, खाने पर छियानवे रुपए खर्च करने की योजना बनाई। इसका मतलब सवाल क्या बोल रहा है बच्चे, कुछ दोस्तों ने पिकनिक पर जाने का प्लान किया और उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम खाने पे 96 रुपीज खर्च करेंगे, छियानवे रुपए खर्च करेंगे। फिर बोलता है four of them however did not turn up. यहां पर आ गया ट्विस्ट। अब क्या बोल रहा है, हालांकि उनमें से चार नहीं आए, मतलब जितने लोगों ने प्लानिंग किया था उनमें से चार लोगों ने लास्ट में क्या कर दिया, मना कर दिया।
जितने लोगों ने प्लानिंग किया था उसमें चार लोगों ने क्या कर दिया, मना कर दिया, नहीं आए। अब हुआ क्या, as a consequences the remaining one has to contribute rupees four each extra. अब लोग कम हो गए, पैसा तो उतना ही था बच्चों, इसका मतलब जो बच गए उनको अब ज्यादा पैसा देना पड़ा। कितना ज्यादा देना पड़ा, चार। वही लिखा बच्चे, परिणाम स्वरूप शेष लोगों को प्रत्येक अतिरिक्त चार रुपए का योगदान करना पड़ा। सवाल पूछा, the number of those who attended the picnic was, picnic में शामिल होने वालों की संख्या क्या थी? मतलब आपसे बोला कितने लोग पिकनिक पे गए। अब तो जी अगर मैं आपसे बोलूं कि जरा मुझे इसका एक क्वेश्चन बना के सॉल्व करके दिखा दो, ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग सवाल बन जाएगा। एक तो क्वेश्चन बनाने में दिक्कत आएगी because ये टिपिकल सवाल है, और अब ये ज्यादा समय भी लेगा। अगर क्वेश्चन बना भी लोगे तब भी ये ज्यादा समय लेगा। तो जब भी ऐसा कोई टिपिकल सवाल है इसको कैसे बनाएंगे, ऑप्शन से बनाते हैं। अब वो सवाल क्या समझते हैं। सवाल बोलता है कि कुछ लोगों ने पिकनिक में जाने का फैसला किया, कुछ लोगों ने पिकनिक में जाने का फैसला किया और उन्होंने छियानवे रुपए खर्च करने की योजना बनाई। मतलब ये 96 रुपए स्टार्टिंग में वो लोग कंट्रीब्यूट कर रहे थे, वो लोग आपस में बांट रहे थे जो पिकनिक में जाने का प्लान किया। फिर बोलता है four of them did not turn up, चार लोग हालांकि उनमें से नहीं आए। तो अगर चार लोग नहीं आए मतलब लोग कम हो गए, पैसा तो उतना ही है, तो खर्च हो चुका है 96, तो अब पर लोगों को क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। और वही बोल रहा है परिणाम स्वरूप बचे लोगों को अतिरिक्त चार रुपए ज्यादा देना पड़ा। तो आपसे क्या बोला, कितने लोग पिकनिक पे गए, इसका मतलब ये चारों ऑप्शन उन लोगों के बारे में है जो पिकनिक पे गए, ये ऑप्शन उन लोगों के बारे में है जो पिकनिक पे गए। अब लॉजिकल एक बात बताओ कि अगर 12 लोग पिकनिक पे गए तो प्लानिंग कितने लोगों ने की होगी? अगर 12 लोग पिकनिक पे गए तो प्लानिंग कितने लोगों ने की होगी? क्योंकि चार लोग पिकनिक पे नहीं गए, इसका प्लानिंग पहले कितने लोगों ने किया होगा, 16 लोगों ने। ये सारे ऑप्शन दिया हुआ है उन लोगों की संख्या को दर्शा रहा है जो पिकनिक पे गए। तो अगर 12 लोग गए मतलब प्लानिंग 16 लोगों ने किया होगा। इसका मतलब क्या हुआ, पहले यही छियानवे रुपए 16 लोग बांट रहे होंगे आपस में। अब चार लोग के नहीं जाने के बाद अब यही छियानवे रुपए 12 लोग बांटेंगे। अब देखो जी छियानवे को 16 से करेंगे तो कितना आएगा बच्चे, कितना आएगा, सॉरी आठ नहीं छह, सॉरी छह, ये कितना आएगा छह। इसका मतलब क्या हुआ, पहले प्रत्येक व्यक्ति को छह रुपए देना पड़ा। अगर मान लो 16 लोगों ने प्लानिंग किया तो इसमें छियानवे को छह से डिवाइड किया, छियानवे को 16 से डिवाइड किया, इसके अंदर पर व्यक्ति को छह रुपए देना पड़ा। अब यही छियानवे रुपए बारह लोग बांट रहे, बिकॉज चार लोग तो मना कर दिया, तो अब ये पर हेड कितना आ गया, आठ। मतलब पहले देना था छह रुपए, अब देना पड़ा आठ रुपए। कितना रुपए बढ़ गया, दो रुपए बढ़ गए। लेकिन सवाल में क्या दिया हुआ है, सवाल में दिया हुआ है चार रुपए ज्यादा देना पड़ा। इसका मतलब ये आंसर तो नहीं है।
ठीक है, क्लियर। अब इस पे आओ बच्चे। अब देखो जी, अगर आठ लोगों ने प्लानिंग किया तो सॉरी आठ लोग अगर पिकनिक पे गए, ये ऑप्शन जो लोग पिकनिक पे गए उनके बारे में बता रहा है, तो आठ लोग पिकनिक पे गए तो प्लानिंग कितने लोगों ने किया होगा? बारह लोगों ने। ठीक है, अब पहले छियानवे रुपए बारह लोग बांट रहे थे, अब यही छियानवे रुपए आठ लोग बांट रहे हैं, तो परेड यहां पे कितना आ गया बच्चे? ये आ गया आठ रुपए। यहां पे कितना आ गया बच्चों? ये आ गया बारह रुपए। मतलब जहां पहले प्रत्येक व्यक्ति को देना पड़ रहा था आठ रुपए, अब शेष बचे हुए व्यक्ति को देना पड़ रहा है बारह रुपए। कितने पैसे ज्यादा बढ़ गए? चार रुपए। सवाल में भी क्या दिया हुआ है? चार रुपए। इसका ऑप्शन आ गया ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हमने दो सवाल देखे, दोनों अच्छे सवाल को देखा। अगली वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा एक बंदर का सवाल जो आपके मेंस लेवल में पूछा गया है और ये आगे भी REASONING में पूछा जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं बच्चे आपको ये दोनों सवाल समझ में आए होंगे और फ्यूचर में जानेंगे कि ऐसे सवालों को हम ऑप्शन से कैसे बनाते हैं। ठीक है, तो बहुत जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। And that's all for today. Thank you so much, God bless you all, take care, love you all, thank you so much.